आखिरकार दिल्ली चुनाव में भी हो गई Pakistan की Entry. क्या 8 फरवरी को दिल्ली में भारत पाकिस्तान में मुकाबला होगा? दिल्ली की 70 सीटों वाली विधानसभा के लिए 8 फरवरी को चुनाव होंगे। विधानसभा चुनाव में मुख्य मुकाबला तीन प्रमुख दलों सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी, BJP और कांग्रेस के बीच है। तीनों ही दलों ने चुनाव जीतने के लिए पूरी ताकत झोंक दी है। आरोप प्रत्यारोप और बयानबाजी का सिलसिला अपने चरम पर है। इन सब के बीच दिल्ली चुनाव में Pakistan की भी Entry हो गई है। दरअसल सत्ताधारी आम आदमी पार्टी जहां बिजली, पानी, शिक्षा के मुद्दे पर प्रचार कर रही है, तो वहीं आपके बागी नेता और BJP के उम्मीदवार Kapil Mishra ने केजरीवाल सरकार को इन मुद्दों पर घेरने के साथ ही Pakistan को भी चर्चा में ले आए हैं। Kapil Mishra ने अपने ट्वीट में लिखा है, 8 फरवरी को दिल्ली की सड़कों पर हिंदुस्तान और Pakistan के बीच मुकाबला होगा। हालांकि यह पहली बार नहीं है जब देश के किसी चुनाव में Pakistan की Entry हुई हो। इससे पहले 2015 के बिहार विधानसभा चुनाव में भी Pakistan ऐसे ही अचानक केंद्र में आ गया था। यह बयान भी BJP नेता की तरफ से ही दिया गया था। उस वक्त BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह थे। शाह ने बिहार में चौथे चरण के मतदान से पहले रक्सौल में एक रैली को संबोधित किया, जिसमें शाह ने कहा था कि अगर बिहार में BJP हारती है तो Pakistan में पटाखे फोड़कर जश्न मनाया जाएगा। हालांकि चुनाव नतीजे BJP के पक्ष में नहीं रहे थे, लेकिन शाह के बयान की शिकायत चुनाव आयोग तक पहुंच गई और ये एक बड़ा मुद्दा बना था। और अब 5 साल बाद भी दिल्ली के विधानसभा चुनाव में भी Pakistan का जिक्र आ ही गया। आपको बता दें कि Arvind Kejriwal के नेतृत्व वाली आम आदमी पार्टी सरकार में मंत्री रहे Kapil Mishra को BJP Model Town से उम्मीदवार बनाया गया है। इससे पहले Kapil Mishra करावल नगर से विधायक थे। साल 2018 में Kapil Mishra को Arvind Kejriwal ने मंत्रिमंडल से निकाल दिया था, जिसके बाद से ही Kapil Mishra CM Arvind Kejriwal, उनकी सरकार और पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ है। चुनाव से ऐन वक्त पहले मिश्रा BJP में शामिल हो गए, तो वहीं BJP ने भी उन्हें Model Town से टिकट थमा दिया। नामांकन भरने के बाद मिश्रा एक बार फिर गरजे और दावा किया कि दिल्ली में BJP की सरकार बनेगी। अब Kapil Mishra के दावों में कितना दम है, इसका पता तो 11 फरवरी को ही चलेगा, जब नतीजों का ऐलान होगा। India News Viral की रिपोर्ट।